Hello guys, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम देखने वाले हैं poco X3 pro का नेटवर्क सेक्शन और Bluetooth Wi-Fi सेक्शन। ये रहा हमारा नेटवर्क सेक्शन, ये रहा Bluetooth Wi-Fi सेक्शन। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले नेटवर्क ले लेते हैं। अगर आपके फ़ोन में नेटवर्क नहीं आ रहा है तो आपको यही है वोल्टेज लाइन चेक करनी है, जो पावर चार्जिंग आईसी से आई हुई है, हमारी चार्जिंग कंट्रोल आईसी है, इससे जो आई हुई है ये सब लाइनें पीएफओ में जारी है क्या, और दोनों पीएफओ में गई है ये वाली पावर से, फिर ये वाली पावर से मेन पावर से भी गई हुई है पीएफओ में। तो ये सब लाइनें आपको चेक करनी है। तो देखो एक बार मैं और दिखा देता हूँ, ये वाली, ये देख लीजिए पावर की मेन लाइन है, ये वाली भी, एक मिनट, ये हाँ ठीक है, ये सब लाइनें चेक कर लेनी है आपको। ये यहाँ पे आई है, ये भी लाइन चेक करनी है वाली चार्जिंग पावर से, और कुछ इस तरीके के कनेक्शन है, तो ये सभी आपको चेक कर लेने हैं। ज़्यादातर गाइस क्या प्रॉब्लम आता है, नेटवर्क कभी का कई बार नहीं आता है, तो ज़्यादातर ये आईसी ड्राई हो जाती है कई बार, उसकी वजह से भी नेटवर्क प्रॉब्लम आ जाता है, या तो ये फोर जी बैंड भी उड़ जाता है उसकी वजह से भी आता है। कई बार तो कुछ लोग जो है ये कंपोनेंट ही उखाड़ देते हैं खोलने में, तो ऐसे लोगों से बच के रहिए आप भी, ठीक है। तो चलिए ये था आज का नेटवर्क सेक्शन का टॉपिक। एक बार आप अच्छे से और देख लीजिए, आपको समझ नहीं आया होगा तो इस तरीके से कुछ कनेक्शन गए हुए, तो ये देख लीजिए एक बार और, इस तरीके से कुछ कनेक्शन गए हुए सब जगह, तो आप एक बार और देख लीजिए। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं, हमारा मेन टॉपिक कौन सा है, वाईफाई Bluetooth का अभी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये वाईफाई Bluetooth और जीपीएस आपका अगर वर्क नहीं कर रहा है तो कुछ इस तरीके के कनेक्शन है, आप देख लीजिए कि आपको कहाँ वर्क करना है, कैसे वर्क करना है, यहाँ वोल्टेज लाइन बन रही है कि नहीं, आप सब चेक कर सकते हैं मल्टीमीटर मीटर के माध्यम से, तो कैसा क्या रहेगा सब। तो बस आज के लिए इतना ही था। अगर आपने अभी तक कि हमारा यूट्यूब चैनल Subscribe नहीं किया हुआ तो चैनल जल्द से जल्द Subscribe कर ले और साथ ही साथ बेल आइकॉन ज़रूर दबाए। तो चलिए अब मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye.